कि जो आकड़े भी रखे आएं जो उधर से आकड़े रखे गए हैं वो आकड़े कितने सही हैं कितने गलत हैं वो तो देश देख रहा है कि तीम परसेंट पे हैं कि चार परसेंट पे हैं जगड़ा इस बात का है कि क्या सही आकड़ा क्या नहीं question ये है कि आज हमारी कैसी स्थिती देश की होगा economic slowdown की बात हम लोग कर रहे है economic slowdown actually है तभी तो इस पे चर्चा हो रही है और ये जो सत्ता पक्च है ये भी मान रहे हैं कि economic slowdown है उस पे ये blame game खेलना कि यूपिये ने शुरुआत की उस लिवजे से शुरू हुआ या पूरी दुनिया में आज slowdown हो गया है इसलिए हम भी slowdown कर रहे हैं आप अपने आखड़े दीजे आप ये बताईए कि आप क्या कर रहे हैं आज आपके slowdown इस country के बारे में आज जो हम लोग देख रहे हैं कि सारे आप एक एक करके PSU's को बेचने की बात कर रहे हैं बेचने का असर क्या हो रहा है क्यों क्यों बेच रहे हैं आप ये तो शायद reason बताना ही पड़ेगा आज finance minister थापको कि आज आज इन PSU's को एक के बाद एक सारे PSU's जो इतनी मुश्किलों से बने थे और जो public sector है जहां पर क schedule class, schedule tribes, backward class इन सबके reservation होते एक fixed employment का एक source होता है उसको आप आज खतम कर रहे हैं तो हम ये क्यों ना मालने कि जैसे East India Company एक बार यहां आई थी उसने take over कर लिया पूरे हिंदुस्तान को अपने business के ही through किया था आज दो तीन आपके industrialist हैं वो East India Company की तरह है ये सारे private PSU's तो उनी ही hand over कर रहे हैं तो उसके बाद वो country चलाएंगे आपके हाथ से या हमाएं हाथ से तो निकल चुकी होगी तो वही लोग चलाएंगे वो चाहेंगे तो हवाईजाज चलेगा वो चाहेंगे तो shipping corporation चलेगा वो चाहेंगे तो तेल मिलेगा वो चाहेंगे तो agriculture चलेगा वो डिस छो करजा करने की बात करें आज बैंक्स जो है आमके बंद और है बैंक्स में पैसा कोई करजा नहीं ले रहा है और उसका तरीका निकाल लिया डुबोने का तो इशू इस वाइ इस अनिप्लॉइमेंट वाइ जिस आप कहते हैं कि इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल ग्रोथ नहीं हो रहा है इंडस्ट्री का ग्रोथ कहां से होगा जब कोई कंजूमर नहीं है इंडस्ट्री आप कहरे हैं हमने corporate tax कम कर दिया आपने इंडस्ट्री जो की manufacturing industries हैं उनका tax आप कम कर रहे हैं जिससे के लोग manufacture करें manufacture किसके लिए करेंगे जब कोई consumer होगा तब तो manufacture करेंगे आज सारी industries one by one they have got closed बंद होती जा रही है जितनी manufacturing industries बंद होती जा रही है power sector power sector की situation यह थी कि हमेशा हम लोग पास power कम होता था production हम लोग जितना करते बढ़ाते आते थी इस country बढ़ा रहा था growth हो रही थी power production की लेकिन फिर भी short पढ़ती थी क्यों कि industries बढ़ती रहती थी industries growth हो रही थी लोगों की demand चल रही थी demand हो रही थी power shortage हो रही थी आज के रोज power industries बंद हो रही है power जो production industries है वो बंद हो रही है इसलिए बंद हो रही है क्योंकि power कोई लेने वाला नहीं power लेगा कौन जब industry है नहीं जो power कहां से लेगा तो इन सारी situation को देखते हुए जो आज unemployment है जो farmer sector है जब farming sector के लोग है वो परिशान है schedule कास schedule tribes जो लोग जो गरीब आदमी खास तोर से जो कि इन सब चीजों के जिनकी तरफ आप आप तो देश भक्तिया बहुत चीवा देश भक्तिया उनी चीए आप कहते हैं हम गिनीज वर्ल्ड में जाते हैं जला करके जरूर जाएए लेकिन पैसा किसका खर्चा हो रहा है पैसा तो हम लोगों का हो रहा है तो आप जिस गरीब आदमी को आप दे सकते हैं उसको आप चाइना से लाके दीपक जला करके गिनीज वर्ल्ड में जाते हैं यहां के कुमारों से दीपक बनवा लेते तो शायद कुछ गरीबों का भला हो जाता उनके कुछ दीपक जल जाता दिवालीग में अंधेरा नहीं रहता लेकिन उसकी जगए आप चाइना से लाकर के बत्ती जलाते हैं, लाइट जलाते हैं सामान जलाते हैं, यहां की इंडस्ट्रीज को आपके डारे कर रहे हैं, तो मेरा सिर्फ आपसे आपके माध्यम से इनसे यह कहना है कि अपना एक्स्ट्रा वेगन्स खतम करें थोड़े खर्चा कम करें, खर्चे कम करके फोकस करें, आज मूडीज ने इनकी रेटिंग इंडिया की गिरा दिये, तो इस पे ध्यान दे कि ऐसी सिचुएशन आज आ गई है इससे ज़्यादा और वर्स आ जाएगी तो क्या होगा, यह कब तक मीडिया के साहरे चलेंगे, मीडिया को पैसा कितना देते हैं, एक बार यह भी आकड़ा आपके सामने आना चाहिए, कि मीडिया में कितना पैसा एडविटिस्मेंट में I'll just take one moment, मीडिया में कितना एडविटिस्मेंट में पैसा खर्चा होता है, और उनको एडविटाइज करने के लिए देते हैं, हर चैनल में हम लोग देखते हैं कि इस चेट का, उस चेट का यह सेंटर का बड़ा अच्छा काम हो रहा है और उसके बाद पूरे दिन फिर वो चाहे महराष्ट हो, चाहे कोई हो और यह जो चर्चा एकनॉमिक की मीडिया में नहीं दिखेगी, मीडिया में कही पर इसकी चर्चा नहीं होगी, मीडिया में खाली वही चर्चा होगी जो आप चाहते हैं दिखाना तो कब तक दिखवाएंगे, कब तक लोगों को आप मन भढ़का के रखेंगे, जो गरीब आदमी जिसका जो भूंक से मरर रहा है, जो अनियम्पलइट है, जो आज तरह तरह की activities में involved हो रहा, आज loot हो रही है, डख्यटी हो रही है, आज extortion हो रहा, इसके पीछे कारण क्या है, अनियम्पलोईमेंट, तो अंियम्पलोईमेंट अगर आप नहीं खदम करेंगे, तो इस तरह से खाली मीडिया का इस्तेमाल करके या और तरीकों से इस्तेमाल करके लोगों का मन भटका करके ध्यान भटका करके आप जादा दिन भी चलपाएगा इस पे गंवीरतास देगना चाहिए आपने रिफॉर्म्स कुछ लाएं जी एस्टी वगरा में आपको ये भी आपके अधिकारी किस तरह से उसको इंप्लीमेंट कर रहें इनको भी देखना चाहिए इसीक साथ में अपनी बास सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुं सकें आप सबसे पहले